एमसीडी के महर्षि वाल्मीकि अस्पताल में Diphtheria बीमारी के कारण बच्चों की मौत का सिलसिला जारी है। Congress नेता शर्मिष्ठा मुखर्जी से इस बारे में बात करते हैं। मैम, एमसीडी कह रही है कि हमारे पास सप्लाई नहीं आ रही है, लेकिन सीआरआई कसौली में बात हुई, उन्होंने कहा है कि हमारे पास 20 दिन से सप्लाई रेडी है, लेकिन कोई लेने ही नहीं आ रहा डिस्कॉम के एंटीज के लिए होती है।
देखिए, इस दुखद घटना को जिस तरह से बच्चों की मौत हुई है, इसको मैं बोलूँगी कि मर्डर बाय नेग्लिजेंस। एक सरकारी अस्पताल में छोटे-छोटे बच्चों की मौत हो रहे हैं इस वजह से कि दवाई नहीं है, वो दिल्ली जैसे जगह में, ये इसको ये अनफॉरगिवेबल है। और इसमें भी हम देख रहे हैं कि ब्लेम गेम चल रहे हैं। एमसीडी का जो हमने अखबार में पढ़ा कि एमसीडी के डायरेक्टर ने बोला कि सीआरआई से सप्लाई नहीं आ रहे हैं, सीआरआई बोल रहे हैं कि मेडिसिन रेडी हैं बीस, पंद्रह बीस दिनों से, लेकिन कोई लेने के लिए नहीं आया। तो अकाउंटेबिलिटी किसकी है? ये जो बच्चों की जो मौत हुआ इसके लिए अकाउंटेबिलिटी किसकी है? और जो मैं अखबार में पढ़ रही थी कि हर साल ये Diphtheria इस समय में होते हैं, बच्चों, बच्चों लोग अफेक्टेड होते हैं कुछ बच्चे, तो पहले से प्रिपरेशन क्यों नहीं लिया गया? हम जानना चाहेंगे डॉक्टर से, पहले से मेडिसिन स्टैकअप करके क्यों नहीं रखा गया? अगर ये हर साल ऐसे इस तरह की Diphtheria इस समय में होते हैं, जैसे डेंगू हो या चिकनगुनिया हो, एक सीजनल बीमारी के लिए, उसके लिए पहले तो प्रिपरेशन लेना बहुत ज़रूरी है या नहीं? तो पहले से कोई नहीं प्रिपरेशन लिया गया और उसके बाद हम देख रहे हैं कि ये ब्लेम गेम की सिलसिला जो जारी है, लेकिन बच्चों की जो मौत हो गई है उनके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, उसके लिए अकाउंटेबल कौन है, इस बात का जवाब सरकार को देना पड़ेगा।
आप लोग डिमांड क्या करते हैं? चूँकि सर्वे सर्वा हैं, मेयर्स ये डिफेंड कर रहे हैं और डायरेक्टर हैं जो हॉस्पिटल के वो डिफेंड कर रहे हैं अपने आप को, और कोई भी जिम्मेदारी नहीं ले रहा है। आपके लोगों की डिमांड क्या है?
देखिए, हमारे डिमांड है, वैसे एक थॉरो इन्वेस्टिगेशन होना ज़रूरी है, एक न्यूट्रल जांच होना ज़रूरी है और इसमें अकाउंटेबिलिटी होना ज़रूरी है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि ये सरकार एक कहीं एमसीडी हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो या दिल्ली सरकार हो, कोई, कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए तैयार नहीं है, किसी का भी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। तो इस तरह से सरकार कैसे चलेगी? और इस तरह से बेवजह जो छोटे-छोटे बच्चों की मौत हुए हैं, तो ये इसके लिए किसी कोई ना कोई तो जिम्मेवार होगा, कोई इंसान, कोई इंस्टीट्यूशन, you know. तो हम जानना चाहेंगे कि कौन रिस्पॉन्सिबल है और उनको तुरंत सजा दे और इसका प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो।
सरकारी अस्पताल में मैम गरीब लोग ही ज़्यादातर जाते हैं। अभी भी वहाँ पर जब हम लोगों से बात करने के लिए गए तो बारह चौदह हज़ार के इंजेक्शन लेने के लिए उनको दूसरों से मदद लेनी पड़ रही है।
देखिए, बहुत ही शर्म की बात है। और दिल्ली में जहां केजरीवाल जी बोल रहे हैं कि वो, वो, वो हेल्थ सेक्टर में रेवोल्यूशन लेके आए हैं, और मोदी सरकार केंद्र में और एमसीडी जो बीजेपी के हैं, जो गरीब लोगों के, लोगों के लिए ही तो ये सब किया गया है। जो, जो गरीब लोग हैं जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में नहीं जा पा रहे हैं, वही तो, वही तो सरकारी अस्पताल में जाएंगे। तो इस तरह से अगर उनका ट्रीट किया जाए, उन लोगों को ट्रीट किया जाए, उनको कोई सुविधा ना दिया जाए, तो फिर सरकार को समझना चाहिए कि सरकार चलाने की उनकी आ, कोई मतलब आ, कोई मॉरल, कोई मॉरल उनकी आ, बेस नहीं है, कोई उनका मॉरल, मोरालिटी ग्राउंड पे भी इन सबका इस्तीफा देना चाहिए।
तो ज़ाहिर तौर पर Congress डिमांड कर रही है कि इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन की जानी चाहिए। नेग्लिजेंस मर्डर का नाम इसको दिया गया है और कहा है कि उन्हें तुरंत इस मामले के अंदर जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफा देना चाहिए। कैमरामैन मनोज के साथ तरुण कालरा, Total Tv, Delhi.